हलो स्रूरेंट्स मैं अनुभगुपता और आज का हमार टॉपिक है सॉल्वेशन एनर्जी एंड सॉलिबिलिटी ओफ आयनिक कमपाउंट्स व्लाइक नूर्जा और आयनिक कमपाउंट्स की विलेता आज हम इसी बारे में डिसकस करेंगे जैसा कि आप जानते हैं आयनिक कमप सॉलिबल होते हैं समान को समान घोलता है मतलब आयनिक कमपाउंट्स पोलर सॉल्वेंट में ज्यादा सॉलिबल होते हैं समान को समान घोलता है मतलब आयनिक कमपाउंट्स पोलर सॉल्वेंट में सॉलिबल होते हैं जबकि कोवलेंट कमपाउंट्स नॉन पोलर सॉल्वेंट में ज़्यादा सॉलिब लगुट कि एक से आइने कंपाउंड को किसी फॡऊलेंट में डालते हैं तो पूलर सॉल्मेंड के अंदर क्या होता विखेज़ दो पॉल्स होते हैं एक होता है पोजिटिव एंड और एक होता है नेगेटिव ए तो यह पुलर मॉलीक्यूल है तो जब किसी आइनी कंपाउंड्स को जैसे फर एक्जामपर सोडियम क्लॉराइड ली हमने ले रखें लिए विए इस सोडियम क्लॉराइड को जब करे दूस ञगे पॉज़िटीव जैगेटिव ओ को अगर्शिट करें तो कि अब में अखने होगा और लाभ घर आहिए इतना हो जाता है कि जो इन जो आन से अपना लेटिस्टी स्थोड़कर बहा है निकला राते हैं और इस वह सोल्वनट नुख़ जो पॉल स्था जो पॉल्वेंट है और उन मॉलीकूल के दारा घर जाते हैं इस पक्रिया को हम कहते हैं है हीड्रिश्य इसका मतलब क्या हुआ है जब आयंग किस्टल को आपने solvent में डाला तो solvent का positive end आयनी किस्टल के negative ions को अटेक करेगा और negative end जो है positive ion को अटेक करेगा और यह solvent molecule को किस्टल के ions को खीच का अलग कर देते हैं आसाकि ही तुल्वेंस इषय देला ले आइंस के सब्सक्राइबाEM प्रबल हाइड्र बंद एकार जल की कई लेड Till strengthen अब यह कि हम ही कहते हैं जो आइनी कंपाइन पोलर सॉल्वेंट में ज्यादा सॉलिबल है तो इसमें हाइड्रोजन मॉर्णिंग भी पाई जाती है लेकिन तब भी अच्छा सॉल्वेंट नहीं है क्योंकि है एक वीग बेस है और वीग बेस होने के कारण ही यह जो है अच्छ करने में ऐसा मरता है अब जब लाइकन होता है तो हमने क्या बता है कि जो आयन है वह सॉल्वेंट मॉलिक्यूल से घिर जाते है एक्जामपल सोडियम है हमें दिखाने सोडियम और आयन का हैड्रेशन कैसे हो रहा है सोडियम जो है वाटर के एच ऑक्सिजन के नेगिटिव सरलैक के द्वारा आक्षिन है और इसके चाहुत एक लेयर मन की वाटर मॉली क्यों कि एससे कहते है प्राइमरी हाइडरेशन स्वियर कुछ अर्छ पांता मॉलिक्यूल इक इस सब्सलियोJack है कि देखें कि अंदर भी जो है किस से अट्रेक्ट है सॉल्वेंट के एच से पार्शली पॉजिटीव है इसके दौरा गिरावा इनमा अट्रेक्शन है एक लेयर बनगी इस होगी प्राइमरी हड्रेशनी स्फियर प्राइमरी जलियूजन शीद कुछ वाटर मॉलेक्यू देख कि दौबारा से हाइड्रोजन बॉर्ण निके द्वारा इंड्रायक्ली इस क्लॉयर से जुड़ेवे हैं एक दूसी लेयर बन गई इससे कहते हैं सेकेंडरी हाइड्रेशन इस्फियर कितने वाटर मॉलेक्यू सो घेरेंगे यह दिपैंड करेगा कॉडिनेशन नमबर पार जब देखें यहां अट्रेक्शन है जो आयन्स और वाटर मॉलेक्यूल के बीच में अट्रेक्शन है इसका कुछ ऊजा निकलेगी इस ऊजा को कहते है हाइड्रेशन एनर्जी और यदि सॉल्वेंट कॉमन बड़ हमी उस कहते हैं तो इससे हम कह देते हैं सॉल्वेशन एनर अगलेगी उननेकलेगी वो एह आयोज्वेशन के ऐं सॉल्वेशन एनर्जी जाद होगी‍ंद सॉल्वेशन होने में इसका दो फेक्टर काम कर रहे हैं तो ईनिक इस्टल् याइन के बीच वीच में पीचिipping और एनिक इस्टल्स के आयंस और वाटरलमेंट मॉलीक्यूल के पिसमें आकश्वा, तो इन बाता है आपको अनर्जी निकलती है, इस अनर्जी कह दिया, अब सॉलीशन अनर्जी किस पर डिपाइंड करेगी, इक से अधिक नाबिक आवेश वाला छोटा आयन अधिक जली उजित होगा ज्यादा सॉलबेटिड होगा आयनी तिर्जा पढ़ने के साथ जलियोजन उर्जा कमान कम होता है इसका मतब साइज छोटा होगा तो सॉल्वेशन एनर्जी कमान जादा होगा जैसे एक जहां दिल लिथियम, मेंगनिशियम, अल्यूमिय और झाल नदिकी जलियोजन उर्जा कमान अधिक होता है जबकि सोडियम और बेर्य उर्जा कमान बहुत कम है साइज छोटा होगा, चार ज़ाधा होगा, सॉल्वेशन एनर्जी कमान जाता होगा इसके मतब जो जो आयनी कंपाउंड को आपने इस सॉल्वेंट में डाला तो सॉल्वेंट का क्या हो गया व्लाइकन हुआ विल्लियन मन गया तो इस उजा के कुल परवेरतरों को हम एक बॉर्ण हेबर साइटल की सहाथा से प्रदर्शित कर सकते हैं कैसे जैसे अपने सोडियम आपका आया आयनी क्रिस्टल हो गए सॉलिड है सॉलिड में जा आप सॉल्वेंट डाला तो दो तरह से हो सकता है विल्लियन दो तरह से बन सकता है दो स्टैप में इसको शो कर सकता है एक तो उनने बता दिया जो आयनी क्रिस्टल है उसमें सॉल्वेंट डाला और सीधे उसक फेले उन्स बने उन्स का हुआ सॉल्विशन तो आइनिक क्स्टल के आइस बनने में कुछ एनर्जी देने पड़ेगी वह लाटिस एनर्जी ब्राबर होगी जब इस पन जाएंगे यह वाटर मॉलिकूल यह सॉल्वेंट से गेर जाएंगे तो क्या होगा, एनर्जी निकलेगी, जिसे हम कहरे हैं, हाइड्रेशन एनर्जी, तब जाके विल्लियन बनेगा, तो इसको हमने इस वह नहीं हबर साइकल की साइटा से हम इससे बता रहे हैं, अब तीक हमने लिख रखा है, ठोस, MS की जालक उरजाए, यूसे जो करने लैक्ट लैटिस इनर्जी माइनस हाइड्रेशन इनर्जी, L is equal to U-HS, पोजिटिव आयन की हाइड्रेशन इनर्जी, पलस नेगेटिव आयन की हाइड्रेशन इनर्जी, L है, L कै आयनी किस्टल की व्लाइकन हूरजा, ये हम इसे और अच्छी टर्म से में हमें विल्लियन उरजा कह सक या माल रणात्मक होता है या विलाशील यूगर उगाफ जो दो क्या हो Nagoya लेखियों दो लाकों से रटीम्पन्मे में यह और नेगटिव होता है और इक्स एक्स इूथर्मिक रेक्शन होती है से मतलब है कि जब solution मनेगा तो temperature निकलेगा जिस आपने दिखा हुआ कि कुछ आइनी कंपाउंस पानी में डिसॉल करते हैं तो वह गरम हो जाते हैं कि जो सॉलिवेशन एक लिएक्ष्स अनरजी से जादे एक एक लिएक्ष्ण हो अब हम देखेंगे कि सॉलिबियटी किस पर पहेंड करेगी इसलिबियटी करते हैं तो जैसे हमने बताया था कि आयनी कंपॉंड जो आयन से वियाविस्तों का एक निशित संदशना में लगे जाते हैं किस्टल लैटिस कहते हैं और विप्रित आविशितायों के पबल वैद्धूत आकशनबल की तौरा बंदी रहते हैं अब जब आयनी क्योगों की विलेता की बात करते हैं तो विलेता का होने के लिए क्या करना पड़ेगा इन आयनी क्यों के बीच में जो स्ट्रॉंग आकशनबल है उसे तोरना होगा इसमतलब कुछ एनरजी तोरने के लिए इसको देनी पड़ी जो सी किसके बराबर होती है जालक उर्जा के बराबर होती है और लैटिस अनरजी दूसी करेगी हाइडेश अनरजी या सॉल्वेशन अनरजी अब हम यदि बात करते हैं सॉलिबलीटी इसका मतलब कंपाउंड जो आयनी कंपाउंड जलेजों का उर्जा का मान जालक उर्जा की तुल्णा में अधिक है तो वह यहोगी क्या होगा विलेशी सॉलिबल होगा और जालक उर्जा कमान लैटिस विलाइकन उर्जा से कम है तो कंपाउंड सॉलिबल होगा में जो फैक्टर है एक फैक्टर यह भी इसके अलावा एक तूसा फैक्टर और काम करता है इससे हम कहते हैं एंट्रोपी चेंज आपने पढ़ा होगा एंट्रोपी चेंज क्या होता है जो एंट्रोपी है एक तरह से जो हम कहते हैं उसकी जो हम बात करते हैं एंट्रोपी है एंथल्पी की बात करते हैं तो जो एंट्रोपी चेंज जो है वो भी एक बहुत इंपॉर्टन फैक्टर है कुछ आपने दिखा हो कि कई केसिस के अंदर योगी भी बहुत विलेशिल होते हैं जिनकी व्लाइकन उच्जा का मान धनात्मक होता है यह थो हमने बता दे कि यह दी सॉल्वेश अनरजी लैटिस अनरजी जाता है तो सॉलिबल होगा लेकिन कई केसिस के अंदर जो सॉल्वेश अनरजी का मान जो है यह विलियन उच्पा का मान पॉजिटिव है लेकिन तब भी कमपाउंट सॉलिबल हो जाता है जिसमान रियक्षिन के एंडो थर्मिक लेकिन तब भी वो तुलिबल हो जाता है वोसका मैन रिजेन है एंट्रोपी जादा है तो भी पंपाउंड सॉलिबल हो सकता है जैसे हम इसको एक्जांपल दे करें हम बता रहे हैं जो किसी भी तंद की मुख तूर जाओ एंड़लेशन वही है, डेलटा जी जगल टो डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस Δेल्टा S क्या है लाइक अनूर्जा इस हमने L से शोकिया था है विल्लियन उश्मा विल्लियन उश्मा कहा था इस हमने Δेल्टा G है फ्री अनर्जी Δेल्टा S क्या है एंट्रॉपी चेंज तो Δेल्टा H हो है L के बराबर है तो Δेल्टा G is equal to कितना हो गया L माइनस D डेल्टा S हम यह कह रहे है कि यदि Δेल्टा G कमान नेगेटिव है तो कमपाउंड सॉलिबल होगा तो यदि L जा हमने का विल्लियन उश्मा जो किसकी बावाबरती U माइनस H की बावाबरती यदि नेगेटिव है जो सॉल्बेशन अनर्जी लैटिस अनर्जी से जादा है जिसका मतलब ल्कमान नेगेटिव हो गया तो एक्सटर्मिक रेक्शन है और आईनी कमपाउंड जो है सॉल्बेंट में सॉलिबल होगा L कमान डात्मक है विलायकन उख्षमा का प्रक्रम उख्षमा शेपी हो शेपी होगा तो सॉल्बल है अब दूसरी बात करें कि हम L का मान यदि पॉजिटिव है मतलब लैटिस अनर्जी सॉल्वेशन अनर्जी से जादा है L पॉजिटिव हो गया लेकि तब भी कमपाउंड सॉल्वल कैसे हो सकता है कमपाउंड सॉल्वल हो सकता है यदि डेल्टा एस का मान जादो L से जादो हो जाए तो क्या होगा डेल्टा जी नागेटिव हो जाएगा और जो है कमपाउंड सॉल्वल हो जाएगा मतब डेल्टा जी नागेटिव होना चीए दो कंडिशन में होगा एल कमान नेगेटिव हो नाच्रोली डेल्टा जी नेगेटिव हो जाएगा कंपांड सॉलिबल होगा दूसरी कंडिशन है कि रियक्ष्ट बिल्लियन की जो उसमा है पॉजेटिव है लेकिन यदि उसमें जो जो यह नहीं होगा वह दो फेक्टर सब्सक्राइब करेगा लेटिस अनरजी एंड शॉलेशन अनरजी लेक्ष्ट जादा है सोलवेशन से तो चांस है कि कंपांड इन सॉलिबल हो जाए लेकि तब भी सॉलिबल हो सकता है यदि डेल्टा एस का मान डेल्टा जो डेल्ट करेगी किसे कहेंगी और किस तरह से और जो है फिलाइकन उर्जा पर निर्वर करती है नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगी फेक्टर्स अफेक्टिंग सोलेबलिटी ओफ आयनी कंपांड्स आयनी कंपांड्स की विलेता को प्रभावित वन विगने वाले कारक थैंक्यू